Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट लेके आया हूँ जो कि निकाला गया। सबसे पहले मैं कंपनी के बारे में बता देता हूँ। कंपनी का नाम है जिंदल स्टील। जिंदल स्टील के बारे में आप सभी को पता होगा, जेएसडब्ल्यू के बारे में आप सभी को पता होगा। अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि एक प्राइवेट सेक्टर की बहुत ही अच्छी रेप्यूटेड कंपनी है जिसमें परमानेंट जॉब निकाली जाती है अलग अलग पोस्ट के लिए। इसका अलग अलग काम है, सीमेंट का, लाइमस्टोन का माइंस है, बहुत सारा पावर का जनरेशन भी करती है, साथ ही साथ कुछ कोल का भी माइंस है, तो उसके लिए वैकेंसी निकालती रहती है। तो आज फिर भी माइनिंग सेक्टर का वैकेंसी और कुछ अलग अलग फील्ड के वैकेंसी निकले हैं, तो उसके बारे में देख रहे हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं, क्योंकि मैं अक्सर ऐसी वीडियोस बनाता हूं जिसमें ऐसे प्राइवेट कंपनीज होते हैं जिसके बारे में लोगों को पता नहीं हो पाता है और उन वैकेंसीज को वो अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो ऐसी वीडियो से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए एक, और शेयर कर सकते हैं तो और बेहतर है, जितना हो सके शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जेएसडब्ल्यू में जाने के लिए आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हूँ। यहाँ पे आपको सर्च करना है जेएसडब्ल्यू। लिखने के बाद आपको सर्च करना है पहला वाला जो इंडियाज लार्जेस्ट कॉन्ग्लोमरेट्स है, इसमें क्लिक करना है। ये जेएसडब्ल्यू के बारे में आप अगर चाहते हैं पूरा डिटेल में पढ़ना तो आप अबाउट अस में जाके पूरा पढ़ सकते हैं। इसका कौन कौन सा यूनिट है, क्या काम करती है, है ना। अबाउट अस में बिजनेसेस में जाके देख सकते हैं। स्टील का बिजनेस करती है, एनर्जी सेक्टर में काम करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करती है, सीमेंट बनाती है, वेंचर है इसका बहुत सारा, पेंट्स, रियलिटी, तो रियल्टी, ये सब सब आप देख सकते हैं। तो फिलहाल आप स्टील वाले में क्लिक कर सकते हैं। स्टील वाले के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो पूरा स्टील वाले में क्लिक कर सकते हैं। अभी ओपन कैसे करेंगे, करियर तक कैसे पहुंचेंगे, देखिए यहाँ पे कैरियर टैब आ रहा होगा। जस्ट अ सेकंड, आपको साथ ना दिखे, मैं एक मिनट दिखा देता हूँ आपको। जेएसडब्ल्यू ओपन कीजिएगा। इसके बाद आपके ऊपर में ही कोई भी ब्राउज़र में आप देख रहे हो, ऊपर साइड में ही आएगा। अगर मोबाइल है तो हो सकता है साइड में आए। कैरियर में आपको क्लिक करना है, कैरियर में आपको क्लिक करना है। जस्ट अ सेकेंड, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। यहाँ पे देखिएगा यही डिस्क्लेमर दिया हुआ है, फर्जीवाड़े से बच के रहें, ऐसे वैसे लिखा हुआ है, ठीक है। तो बस यही है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप चाहें तो डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं टीम को, जिससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। आप डायरेक्टली रिज्यूम भी डाल सकते हैं, इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। फ़ायदा कब होगा वो मैं बताता हूँ आपको। सी ओपनिंग्स एट जेएसडब्ल्यू, आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आप यहाँ पे चाहेंगे तो शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जॉब सर्च का बहुत सारा ऑप्शन दिया है। अगर अलग फील्ड्स हैं तो यहाँ पे अपना जॉब टाइटल डाल के, डिपार्टमेंट, लोकेशन, इस एक्सपीरियंस का रेंज, एम्प्लॉय सैलरी टाइप, ये सभी चीज़ डाल के आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। फिलहाल माइनिंग के लिए कुछ अपॉर्चुनिटीज़ निकली हुई है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला जो ऑप्शन है वहाँ देखिएगा टीम मेंबर माइनिंग। माइनिंग में टीम मेंबर का ज़रूरत है, ठीक है। और ये ऑपरेशन से रिलेटेड है। ये आपका लोकेशन पड़ेगा बारबिल, बारबिल उड़ीसा में, बारबिल उड़ीसा में आपका लोकेशन होगा और लेटेस्टली पोस्ट किया गया, कल ही पोस्ट किया गया है ये, ये पोस्ट करने के एक महीने के अंदर तक आपको अप्लाई करना होता है। इसके बाद यहाँ पे देखिएगा H R B P mines, इसमें ह्यूमन रिसोर्स का एच आर साहब का निकला हुआ है माइनिंग सेक्टर में। इन्वायरमेंट मैनेजमेंट का बहुत सारा वैकेंसी है, यूटी का है, ठीक है। बाकी आप चाहेंगे तो देख सकते हैं पूरा डिटेल में। फिलहाल हम टीम माइनिंग वाले में जाते हैं, जो टीम मेंबर माइनिंग है इसमें क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा ओपन होने में, क्योंकि साइट थोड़ा सा स्लो चल रहा है, ठीक है। बाकी आप इसमें चाहे तो पेज नंबर टू में भी जाकर देख सकते हैं, बहुत सारा और भी अपॉर्चुनिटीज़ होगा, ठीक है। प्रोजेक्ट इंजीनियर है एस एम एस का, ठीक है। तो इसमें आप सर्च करेंगे, देखिए शिफ्ट इंचार्ज का वैकेंसी है, असिस्टेंट मैनेजर का वैकेंसी उड़ीसा में है ना, लेटेस्टली पोस्ट किया गया है, नौ मई को पोस्ट किया गया, तो नौ जून तक अप्लाई कर सकते हैं आप, है ना। तो आप इसको स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपको और भी बहुत सारा अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे एस एम एस का बहुत सारा शिफ्ट इंचार्ज का है, ठीक है, प्रोजेक्ट मैनेजर का है, शिफ्ट इंजीनियर का पोस्ट है, ठीक है। पेज नंबर चार में जाते हैं तो आपको देखिए कितना सारा वैकेंसी है शिफ्ट इंचार्ज का। लोकेशन थोड़ा इसका अबॉर्ड रहता है, मतलब कर्नाटका, उड़ीसा कहीं भी दिया जा सकता है, आपके चॉइस वाले लोकेशन में नहीं हो सकता है कि ना मिले, ठीक है। देखिए बहुत सारा वैकेंसी है, है ना। मैनेजर पावर का है, सिविल का है, ठीक है, शिफ्ट इंचार्ज का बहुत सारा वैकेंसी है। बाकी आप सर्च करेंगे तो आपको मिलता जाएगा, मिलता जाएगा। बाकी ये फरवरी का है तो फरवरी वाला कोई मतलब नहीं बनता, एक महीने के अंदर का अप्लाई करना होता है। तो आपको पेज नंबर वन पे जाना है वापस से, यहाँ पे टीम मेंबर माइनिंग है, इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। और यहाँ पे एक डिसअपॉइंटिंग बात मैं आपको बता देता हूँ, ये कंपनी अपना क्वालिफिकेशन स्पष्ट नहीं की है, वैकेंसी तो निकाली है लेकिन स्पष्ट नहीं किया है कि क्या एक्सपीरियंस रेंज होना चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, पूरा का पूरा कुछ भी स्पष्ट नहीं किया। तो आपको अप्लाई फॉर दिस जॉब वाले सेक्शन में क्लिक करना है, अगर आप डिप्लोमा वाले हैं तब भी, बीटेक वाले हैं तब भी। लेकिन मेरा सजेशन होगा कि जो बीटेक वाले हैं वो ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है। और एक्सपीरियंस रेंज इसमें लिखा नहीं है तो आप एप्लीकेबल हैं। आप इसमें जब अप्लाई वाले सेक्शन में क्लिक करते हैं तो पहले आपको एक साइन अप करके अकाउंट बनाना पड़ेगा। साइन अप करके अकाउंट बनाइएगा, ड्रॉप ड्रॉइंग बॉक्स में ये जाएगा बेसिकली। तो जब आप अकाउंट बनाइएगा, अकाउंट बनाने के बाद अप्लाई का ऑप्शन आएगा, तब जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपके काम का होगा। बीटेक वाले हो, डिप्लोमा वाले हो, अप्लाई मार दीजिए, है ना। टीम मेंबर लिखा हुआ है माइनिंग का, ठीक है, खासकर बीटेक वाले ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। तो ऐसे ही और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ निकलती है जो लोगों को नहीं पता चल पाता है, क्योंकि आप देख रहे हैं कितने अंदर अंदर में साइट के कितने अंदर अंदर घुसा घुसा के वैकेंसी दिया जाता है, तो लोग लोग वहाँ तक सर्च नहीं कर पाते हैं, बहुत कोई नहीं कर पाते हैं, कुछ लोग ही कर पाते हैं, तो वही ले जाते हैं ऐसे वैकेंसी। इसमें क्या होता है, कंपटीशन बहुत कम होता है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान के चलिए कि एक मेट का फॉर्म निकला, मेट का फॉर्म के लिए दो वैकेंसी के लिए फॉर्म निकाला गया है, लेकिन माइनिंग के जो कैंडिडेट होते हैं ऐसी कंपनीज में दो वाला जो वैकेंसी ये पता ही नहीं होता है बहुत सारे लोगों को। तो इस दो वैकेंसी के लिए 12-14 लोग ही मात्र पहुंचते हैं और उनका इंटरव्यू होता है और शॉर्टलिस्टिंग होता है। तो सोच के देखिए, दो सीट के लिए अगर 14 लोग पहुंच रहे हैं, यानी कि एक सीट के लिए 7 लोग पहुंच रहे हैं, तो कंपटीशन कितना कम हो जाता है आप समझ सकते हैं। तो ऐसे प्राइवेट कंपनी का लाइफ सिक्योर रहता है, मतलब पूरा तरह से नहीं, गवर्नमेंट जैसा तो नहीं हो सकता है, लेकिन चूंकि ये परमानेंट जॉब होता है इसलिए इसमें आप सिक्योर कह सकते हैं थोड़ा सा as compare to contractual basis. तो ऐसे वैकेंसी से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में क्वेरी, क्वेरी पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।